हेलो एवरीवन, CLC के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे आप सभी का स्वागत है। Myself Hanuman Jangid, team chemistry CLC Sikar. आज अपन डिस्कस करने जा रहे हैं डीसीएम के पेपर नंबर 32 को। केमिस्ट्री का पेपर है तो उसमें अपन आज डिस्कस करेंगे सॉल्यूशन, सॉलिड स्टेट और सरफेस केमिस्ट्री। उसमें क्वेश्चन वही रखे गए जो एग्जाम ओरिएंटेड है और किस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं आपको इन तीनों टॉपिक से, उनसे रिलेटेड अपन बात करते हैं। आइए एक एक करके चर्चा करते हैं क्वेश्चन पे। फर्स्ट नंबर प्रॉब्लम क्या दे रखा है, nearest neighbour distance in FCC lattice. बोला है एफसीसी जालक में निकटतम प्रतिवेशी कौन सी दूरी पर है, ये आपसे पूछा गया है। ठीक है जी, चलिए एफसीसी में अगर बात करें तो एफसीसी में एटम जो होता है वो कॉर्नर पे होगा प्लस कहां पे होगा, फेस सेंटर पे। ये लीजिए, ये अगर एफसीसी स्ट्रक्चर माना जाए तो अब एटम जो है वो कॉर्नर प्लस फेस सेंटर पे है, तो ये लो एक एटम ये हो गया कॉर्नर का, ये एटम हो गया कॉर्नर का, ये एटम हो गया कॉर्नर का, ये आठ कॉर्नर हो गए, छह फेस सेंटर होते हैं, छह फलक केंद्र होंगे, ये एक, ये दो, ये तीन, ये चार, चार दीवारें हो गई, एक फर्श और एक छत होगा, तो ये पांच और ये छह, ठीक है, ये हो जाएगा। अब अपन से पूछे कि निकटतम प्रतिवेशी की दूरी कितनी होगी, तो एक बात देखते हैं, अपन क्या करते हैं कि यहां पे अगर बात करें तो इस वाले पॉइंट से सारे पॉइंट की डिस्टेंस कैलकुलेट करने की ट्राई करता है, इस नंबर वाले पॉइंट से। तो इस नंबर वाले पॉइंट से एक तो डिस्टेंस चल रही है ये ए, इस वाले पॉइंट की ए, इस वाले पॉइंट की ए, इस वाले पॉइंट की ए, ये लो, ठीक है। सेकेंड नंबर ये वाली डिस्टेंस चाहिए अपन को। आपको मालूम है अगर ये एज लेंथ ए है तो ये फेस डायगोनल जो होगा वो रूट टू ए का होगा, ये लो रूट टू ए, और रूट टू ए पे ये देखो ये तो हो गया R plus R two R और टू आर फोर आर है ना। यहां पे रूट टू ए पे चार एटम आ रहे हैं, एक दो तीन चार, एटम चार नहीं आ रहे, मतलब रेडियस जो आ रही है वो फोर आर की आ रही है। तो इनके बीच की जो दूरी होगी, या ऐसा बोल दो आप, ये यहां से लेके यहां तक पूरी दूरी रूट टू ए, तो यहां से लेके यहां तक की दूरी तो आधी होगी, तो root two A by two, इसका मतलब ए बाई रूट टू दूरी भी होगी। कौन कौन से ए बाई रूट टू पे है, गोला कर देता हूं मैं, डबल टिक कर देता हूं, ये दो, एक, एक ये और एक ये, कोई भी दूरी, ठीक है। उसके बाद अगर बात करोगे तो ये वाली जो दूरी होगी वो होगी रूट थ्री ए, कितनी होगी? रूट थ्री ए। ये वाली जो दूरी होगी वो होगी रूट टू ए। आपसे पूछा है निकटतम प्रतिवेशी की दूरी कितनी है, तो देखो इनमें से मिनिमम डिस्टेंस जो चल रही है वो ए बाई रूट टू चल रहा है, ए बाई रूट टू चल रहा है, इसका मतलब आंसर कौन सा हो जाएगा? First is the correct answer. First जो होगा वो इसका क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, बात करें आगे, next second number problem, second number problem के ऊपर बात करते हैं। देखिएगा सीसीपी, सीसीपी एक एक कोशिका में उपस्थित परमाणुओं द्वारा घेरे गए आयतन का कुल प्रभाज कितना है? The fraction of the total volume occupied by the atoms present in CCP unit cell. एक बहुत क्लियर सी बात बोल देता हूं, सीसीपी बोलो या एफसीसी बोलो एक ही बात है। क्यूबिक क्लोज पैकिंग अल्टीमेटली ये फेस सेंटर्ड क्यूबिक जैसा ही बनता है, ठीक है। तो आपको मालूम है एफसीसी या सीसीपी के अंदर मेन एटम होते हैं, जेड जो होता है वो होता है चार, ठीक है। अभी मैंने बोला था कि मिनिमम डिस्टेंस जो आई थी वो ए बाई रूट टू, तो टू are जो होता है वो होता है ए बाई रूट टू। इसका मतलब यहां से आप ए बोलोगे तो टू रूट टू आर हो जाएगा। ओके, आपको बोला कितना फ्रैक्शन ऑक्यूपाइड करेगा, तो मैंने कहा कि नंबर ऑफ एटम कितने, चार, एक एटम का वॉल्यूम कितना होता है four by three pi R का क्यूब, अपॉन यूनिट सेल का वॉल्यूम कितना होता है ए क्यूब, ये लो four into four by three pi R का क्यूब अपॉन ए का क्यूब, ए का क्यूब करोगे तो सिक्सटीन रूट टू आएगा आर क्यूब, आर क्यूब से आर क्यूब गया, सिक्सटीन से सिक्सटीन गया, आपको मालूम चल रहा है पाई अपॉन थ्री रूट टू आएगा, ये लो। तो इसका मतलब third is the correct answer. बात आ गई समझ में। और अगर इसको सोल्व करते हैं तो अपन को मालूम है it is the point seven four आता है एफसीसी के अंदर। तो इसे एक स्टेप पहला पूछा है, अपन याद करके जाते हैं सेवेंटी फोर परसेंटेज का, वो नहीं पूछ के अपन से ये पूछ लिया बताओ कितना फ्रैक्शन ऑक्यूपाइड करेगा। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं, तो सेकंड का हो गया third. Next third number problem पे बात करते हैं। क्रिस्टलीय ठोसों में दोष के संदर्भ में सही कथन है, डिफेक्ट के बारे में पूछा है कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। Interstitial defect decrease the density of the substance, अंतराली दोष पदार्थ के घनत्व को घटा देती है, गलत है। इंटरस्टिशियल स्टेट, इंटरस्टिशियल डिफेक्ट का क्या मतलब होता है, जो क्रिस्टल में खाली जगह होती है, वॉइड होती है, उस पे बाहर से कोई फॉरेन एटम आके क्या हो जाता है, ट्रैप हो जाता है। अगर कोई फॉरेन एटम आके ट्रैप हुआ है तो देखो वॉल्यूम वो का वो है, बट मास इंक्रीज हो गया है, तो डेंसिटी क्या होगी, इंक्रीज होगी। ये तो गलत हो गया इसका मतलब।
अगला स्टेटमेंट, शॉटकी दोष का क्रिस्टलीय ठोसों के घनत्व पर कोई प्रभाव नहीं होता है। जब भी शॉटकी डिफेक्ट होता है, जब भी शॉटकी डिफेक्ट होता है उस कंडीशन में, जब भी शॉटकी डिफेक्ट होता है उस कंडीशन में क्या होता है, इक्वल नंबर ऑफ कैटाइन और एनाइन मिसिंग हो जाते हैं। अगर कैटाइन और एनाइन मिसिंग हो गया तो मास रिड्यूस हो गया, अगर मास रिड्यूस हुआ तो फिर डेंसिटी डिक्रीज होनी चाहिए, ये लो, तो ये तो प्रभाव नहीं होता तो गलत है। थर्ड कहता है फ्रेंकल दोष का क्रिस्टलीय ठोसों के घनत्व पर कोई प्रभाव नहीं होता है। Frenkel defects have no effect on the density. Frenkel defect जो होता है वो डिसलोकेशन डिफेक्ट होता है, उसमें एक एनाइन जो सॉरी कैटाइन जो होता है जनरली वो अपनी करेक्ट लोकेशन से हटके इंटरस्टिशियल साइट में जाके क्या हो जाता है, ट्रैप हो जाता है। कोई आयन बाहर नहीं गया, कोई आयन अंदर नहीं आया, इसका मतलब डेंसिटी या मास के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो डेंसिटी पर कोई इफेक्ट नहीं होना चाहिए। Third is the correct answer, ये लो, ठीक है। फ्रेंकल दोष उन आयनिक पदार्थों द्वारा दर्शाया जाता है जिनमें आयनों का आकार लगभग समान हो। Frenkel defect is shown by those ionic substance in which size of ions are comparable. ये शॉटकी डिफेक्ट की कंडीशन है। फ्रेंकल डिफेक्ट डी ब्लॉक के एलिमेंट शो करते हैं जिनमें कैटाइन और एनाइन में साइज का जो डिफरेंस होता है वो एक लार्ज डिफरेंस होता है। ओके बात, ये डिफेक्ट से रिलेटेड देखो सारे पॉइंट आ गए। फ्रेंकल शॉटकी डिफेक्ट कंपैरिजन हो गया, फ्रेंकल डिफेक्ट डी ब्लॉक के एलिमेंट देते हैं, ये क्या नाम है, शॉटकी डिफेक्ट जो होते हैं वो एस ब्लॉक पोटेशियम हो गया, सोडियम हो गया, रूबिडियम होता है, ये देते हैं, ठीक है, इंटरस्टिशियल डिफेक्ट हो गया। ओके, बात करें आगे, नेक्स्ट देखिएगा फोर्थ नंबर, NaCl को यदि 10 की पावर माइनस थ्री मोल प्रतिशत SrCl2 के साथ मादित किया जाता है, डोपिंग करने को मादित बोला जाता है, तो धनायन रिक्तियों की संख्या होगी। If NaCl is doped with 10 raised to the power minus 3 percentage mole percentage SrCl2, then number of cationic vacancy will be. एक बात सुनिएगा, डिफेक्ट कोई भी हो, चाहे शॉटकी हो, चाहे फ्रेंकल हो, चाहे स्टोक्योमेट्रिक हो या नॉन स्टोक्योमेट्रिक डिफेक्ट हो, डिफेक्ट का एक कंडीशन है, डिफेक्ट की एक रूल है कि इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी मेंटेन रहेगी। क्या रहनी चाहिए? इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी मेंटेन रहे। जैसे सपोज कीजिएगा ये आपके पास NaCl का क्रिस्टल था, अपन कैटाइन के ऊपर बात करते हैं, Na प्लस और Na प्लस. अगर मैं SrCl2 डोप करवाता हूं तो अगर एक SrCl2 आता है बाई चांस मान लीजिएगा, तो इसके ऊपर चार्ज प्लस का 2 है, इसके ऊपर चार्ज कितना है, प्लस का 2 है। इसका मतलब यहाँ दो Na प्लस था, यहाँ आ गया ना प्लस का पॉजिटिव 2 चार्ज, यहाँ प्लस का 2 चार्ज था, यहाँ पे भी प्लस का 2 चार्ज आ चुका है। तो एक बात बताओ मेरे को, अगर इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी मेंटेन रहनी चाहिए तो फिर तो एक जगह खाली रहेगी, और इसी को क्या बोला जाता है, कैटायनिक वैकेंसी। तो मैं ऐसा बोल दूं कि वन एस आर जो होता है, वन स्ट्रोंशियम प्लस टू जो होता है, वो वन कैटायनिक वैकेंसी क्रिएट करता है।
वन कैटायनिक वैकेंसी क्या करता है, क्रिएट करता है। मेरे को कितना दे रखा है S R C L two, ten की पावर माइनस थ्री मोल परसेंटेज। अगर बात करें तो टेन की पावर माइनस फाइव मोल हो गया, तो ये टेन की पावर माइनस फाइव मोल ही कैटायनिक वैकेंसी प्रोड्यूस करेगा। अपन को नंबर पूछ रहा है, नंबर पूछा है तो इसका मतलब सिक्स इंटू टेन की पावर ट्वेंटी थ्री से अगर मल्टीप्लाई करें तो it is the six into ten की पावर एटीन कैटायनिक वैकेंसी आएगा। It mean second is the correct answer. इसका आंसर क्या हो जाएगा फोर्थ का, second is the correct answer. Okay, चले आगे। फिफ्थ नंबर क्या कह रहा है, बोला diamond is the example of, हीरा किसका उदाहरण है। एनसीईआरटी में classification of crystalline solid on the basis of intermolecular forces दे रखे। हीरा या डायमंड की अगर बात करें तो डायमंड अल्टीमेटली यही तो है, diamond is the carbon, carbon और ये भी डायमंड है, डायमंड और डायमंड के बीच में कौन सा फोर्स है, कोवेलेंट फोर्स है। It means it is the covalent solid. कैसा सॉलिड है, कोवेलेंट सॉलिड है। तो इसका आंसर हो जाएगा फर्स्ट। इसका आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट। प्रॉब्लम नंबर सिक्स, ठीक है, प्रॉब्लम नंबर सिक्स क्या कह रहा है, ये कह रहा है with which one of the following elements silicon should be doped so as to give N type of semiconductor. निम्नलिखित में से किस तत्वों को सिलिकॉन के साथ मादित किया जाना चाहिए ताकि एन प्रकार के अर्धचालक प्राप्त हो। आपको मालूम है सिलिकॉन जर्मेनियम जो होते हैं वो प्योर सेमीकंडक्टर होते हैं और ये 14 ग्रुप के एलिमेंट है। कौन से ग्रुप के एलिमेंट है, 14 ग्रुप के एलिमेंट है। लेकिन इनकी कंडक्टिविटी जो होती है वो बहुत कम होती है, ठीक है, इसलिए कंडक्टिविटी इंक्रीज करने के लिए इसको क्या किया जाता है, 13 या 15 ग्रुप के साथ डोप किया जाता है। तो 13 और 15 ग्रुप के साथ अगर आपने 15 ग्रुप किया है, 15 बोले तो नेक्स्ट ग्रुप है एन टाइप हो गया, और अगर 13 ग्रुप का कोई एलिमेंट ऐड करोगे तो प्रीवियस है तो पी टाइप का सेमीकंडक्टर बनेगा। अब आपको एन टाइप का बनाना है तो 15 ग्रुप में तो नाइट्रोजन, फॉस्फोरस, आर्सेनिक, एंटीमनी और बिस्मथ, इसमें से किसी की डोपिंग करवाई हुई होनी चाहिए। आर्सेनिक दे रखा है, it means fourth is the correct answer. इस एन टाइप सेमीकंडक्टर में चार्ज कैरियर जो होता है, आवेश वाहक जो होता है वो इलेक्ट्रॉन होता है, इसलिए जो है वो इसे negatively charge semiconductor, N type semiconductor मतलब नेगेटिवली चार्ज सेमीकंडक्टर बोला जाता है। ओके, आगे बात करें सेवन नंबर क्वेश्चन, एफ केंद्र किस दोष में प्रेक्षित होता है, F centre are observe in. देखिएगा अगर अपन डिफेक्ट की बात करें, डिफेक्ट की बात करें तो दो टाइप की डिफेक्ट होती है, एक तो होती है स्टोक्योमेट्रिक और एक होती है नॉन स्टोक्योमेट्रिक।
ठीक है, स्टोकियोमेट्रिक डिफेक्ट उसको बोलते हैं, डिफेक्ट आने के बाद उसका इंपेरिकल फॉर्मूला अगर चेंज नहीं होता है तो उसे बोला जाता है स्टोकियोमेट्रिक डिफेक्ट। ठीक है, और फॉर्मूला चेंज हो जाता है इंपेरिकल फॉर्मूला तो उसे बोला जाता है non stoichiometric defect. Stoichiometric defect दो टाइप की होती है, शॉटकी एंड फ्रेंकल डिफेक्ट। इनके बारे में तो अभी मैंने बोला था। शॉटकी डिफेक्ट में equal, generally equal number of cation और एनाइन मिसिंग हो जाते हैं, डेंसिटी डिक्रीज हो जाती है। जनरली वो कंपाउंड शो करते हैं जिनके लिए कैटाइन और एनाइन की साइज में डिफरेंस बहुत कम होता है। सोडियम हो गया, NaCl, KCl, rubidium, rubidium chloride, caesium chloride हो गए। फ्रेंकल डिफेक्ट, इसे डिसलोकेशन डिफेक्ट भी बोलते हैं। इसमें एक कैटाइन जो होता है जनरली वो अपनी करेक्ट लेटिस साइड से कहां चला जाता है, डिसलोकेट हो जाता है और इंटरस्टिशियल साइट में जाके ट्रैप हो जाता है। कोई भी आयन बाहर नहीं गया, कोई भी आयन अंदर नहीं आया, it means mass change नहीं हुआ, मींस डेंसिटी चेंज नहीं होगी। जनरली डी ब्लॉक के कंपाउंड जिनके लिए कैटाइन और एनाइन की साइज में लार्ज डिफरेंस होता है वो कंपाउंड फ्रेंकल डिफेक्ट शो करते हैं। बात आती है नॉन स्टोकियोमेट्रिक डिफेक्ट, दो टाइप की होती है। एक तो होता है मेटल एक्सेस डिफेक्ट। अब मेटल एक्सेस लाने के दो तरीके हैं। फर्स्ट नंबर एनायनिक वैकेंसी, कैसी वैकेंसी? Anionic vacancy. और दूसरा मेटल ही एक्सेस में हो जाए, मेटल ही क्या हो जाए, एक्सेस में। और दूसरा है metal deficiency defect, metal deficiency, metal deficiency defect. Okay, अगर बात करें अपन कि एनायनिक वैकेंसी में क्या होता है, एनायनिक वैकेंसी जो होता है उसमें कोई भी एक एनायन जो होता है, आपको एक्सेस में रखना है किसको, मेटल को। एक एनायन जो होता है वो अपनी, अपने क्रिस्टल लेटिस से क्या करता है, बाहर चला जाएगा, अपने क्रिस्टल लेटिस से बाहर चला जाएगा। इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी मेंटेन करने के लिए उस साइड पे क्या आएगा, एक इलेक्ट्रॉन आएगा, एक इलेक्ट्रॉन ट्रैप होगा नेगेटिवली चार्ज। इस इलेक्ट्रॉन को ही अपन क्या बोलते हैं, इस सेंटर को ही अपन क्या बोलते हैं, एफ सेंटर बोलते हैं। ये एफ सेंटर जो होता है वो कलर के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है। ये एफ सेंटर किसके लिए रेस्पॉन्सिबल होता है, कलर के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है। It means metal excess defect है ये एनायनिक वैकेंसी की वजह से। अब मेटल एक्सेस हो जाए, अगर मेटल का एक्सेस हो गया तो उस कंडीशन में एक अगर कैटाइन जो होता है वो इंटरस्टिशियल साइट में आके ट्रैप हो जाए तो इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी मेंटेन करने के लिए एक इलेक्ट्रॉन भी ट्रैप करवाना पड़ेगा। इसमें डेंसिटी डिक्रीज होगी, इसमें डेंसिटी इंक्रीज होगी।
ठीक है, मेटल डेफिशिएंसी डिफेक्ट में एक मेटल आयन बाहर चला जाता है, मेटल आयन बाहर चला जाता है तो इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी मेंटेन करने के लिए अदर आयन जो होता है वो अपना ऑक्सीडेशन नंबर इंक्रीज कर लेता है। जनरली ये डी ब्लॉक के एलिमेंट में मिलती है जो वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट शो कर सकते हैं। ओके, तो अपना आंसर हो गया metal excess defect due to anionic vacancy, तो सेवन का आंसर हो जाएगा टू। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं एट नंबर प्रॉब्लम। क्या कह रहा है, गण्य निबिड संकुलित संरचना में उपस्थित प्रति परमाणु चतुष्फलकीय रिक्तियों की संख्या बताओ। The number of tetrahedral voids per atom present in a CCP cubic close packed unit cell. कोई कैसा भी हो, ठीक है ना, मतलब कैसी भी पैकिंग हो, main atom raise to tetrahedral void raise to octahedral void, इसका जो रेशियो होता है वो one raise to two raise to one होता है, है ना, चाहे सीसीपी हो चाहे एचसीपी हो, कोई फर्क नहीं पड़ता उससे। मेन एटम अगर एक हुआ तो टेट्राहेड्रल वॉइड कितनी होगी, दो, तो इसने तो बोला ना पर एटम टेट्राहेड्रल वॉइड बताओ, तो इसका आंसर हो गया फोर्थ। ठीक है, अब सुनिएगा, अब सीसीपी में बात करते हैं तो मेन एटम होते हैं चार, अगर चार होते हैं तो ये हो जाएगी आठ और ये हो जाएगी चार। एचसीपी में बात करते हैं हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग में, तो मेन एटम होते हैं छह, तो ये हो जाएगा बारह और ये हो जाएगा छह। हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग का NEET 2021 में क्वेश्चन पूछा भी गया था कि हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग के अंदर मेन एटम कितने होते हैं, टेट्राहेड्रल वॉइड कितनी होती है। ओके, बात क्लियर, चले आगे नेक्स्ट नाइन नंबर। बोला है कि निम्नलिखित में से किसके जलीय विलयन का क्वथनांक आपको बोला है कि अधिकतम होगा, ये पूछा गया है। ठीक है, aqueous solution of which has highest boiling point. एक सिंपल सा फंडा बताता हूं कि यहाँ पे एबनॉर्मल कोलिगेटिव प्रॉपर्टी का यूज होने वाला है, तो आयोटा इंक्रीज होता है तो नंबर ऑफ मोल्स इंक्रीज होता है, ये लो। अगर मोल इंक्रीज होता है तो कोलिगेटिव प्रॉपर्टी यूज इंक्रीज होता है, ये लो। अब कोलिगेटिव प्रॉपर्टी चार है, क्या आरएलवीपी, तो relative lowering in vapour pressure increase होगा। एक बात बताओ, लोअरिंग अगर इंक्रीज होगा तो फिर तो वेपर प्रेशर डिक्रीज होगा ना, अगर लोअरिंग इंक्रीज होगा तो फिर वेपर प्रेशर तो डिक्रीज होगा। Elevation in boiling point delta TB ये इंक्रीज होगा, अगर एलिवेशन इंक्रीज हो रहा है तो फिर तो बॉइलिंग पॉइंट भी इंक्रीज हो। Delta TF depression in freezing point ये इंक्रीज होगा।
ये इंक्रीज होगा। अगर डिप्रेशन इंक्रीज हो रहा है तो फ्रीजिंग पॉइंट तो कम हो और ऑस्मोटिक प्रेशर इंक्रीज होगा। ये चार पॉइंट है। तो इसका मतलब आयोटा की वैल्यू ज्यादा हो जाए, ठीक है, मोल ज्यादा होगा, उस कंडीशन में ये चार कोलिगेटिव प्रॉपर्टी ज्यादा होगी, तो vapour pressure decrease, boiling point increase, freezing point decrease, osmotic pressure increase. आपको ध्यान रखना है, हाईएस्ट बॉइलिंग पॉइंट पूछा है तो delta TB is equal to iota into KB into M. KB छोड़ो, आयोटा इंटू एम जिसके लिए ज्यादा है उसका डेल्टा टीबी ज्यादा होगा और उसका बॉइलिंग पॉइंट भी ज्यादा होगा। ये लो, ये इसका कीवर्ड बन गया। हाईएस्ट बॉइलिंग पॉइंट चाहिए आपको तो iota into M. K two S O four का आयोटा होता है तीन, दो पोटेशियम एक सल्फेट, तो मल्टीप्लाई हो गया तीन का पॉइंट जीरो सिक्स। ग्लूकोज का आयोटा नॉन इलेक्ट्रोलाइट है, वन ही होगा, multiply by one. Point zero one A L C L three में एल्यूमिनियम एक क्लोरीन तीन, टोटल आयन हो गए चार, ठीक है। एनएसीएल में आयोटा दो, देख लो मैक्सिमम वैल्यू जो आ रही है वो फर्स्ट में आ रही है, तो नाइन का आंसर हो गया फर्स्ट। नाइन का आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट। ओके, टेन नंबर, 27 डिग्री सेल्सियस पर NaCl के डेसीमोलर विलयन का परासरण क्या है? माना यह कि यह पूर्णतः वियोजित होता है, ठीक है। ऑस्मोटिक परासरण दाब पूछा है। The osmotic pressure of decimolar solution of NaCl at 27 degree Celsius is assuming that it is completely dissociated. अगर NaCl completely dissociated होता है तो फिर तो इसका आयोटा टू है, इसका आयोटा कितना है, two. Pi is equal to iota C R T. Iota two है, C की वैल्यू डेसीमोलर, आर की वैल्यू वन बाई ट्वेल्व ले लीजिएगा, कोई फर्क नहीं पड़ना है। टेम्परेचर 300, इट इज द 25, पचास बटा दस पांच, पांच एटीएम के आसपास आएगा, पांच एटीएम पांच बार के आसपास। Second is the correct answer. Okay, next बात करें इलेवन नंबर प्रॉब्लम क्या कह रहा है, यदि 6.2 ग्राम एथिलीन ग्लाइकोल को 500 ग्राम जल के साथ मिलाया जाता है तो प्राप्त विलयन का हिमांक क्या होगा? If 6.2 gram of ethylene glycol, ethylene glycol जो होता है वो नॉन इलेक्ट्रोलाइट होता है, आयोटा वन है, is mixed with 500 gram of the water, the freezing point of the solution obtained will be KF of the water. Delta TF calculate कर लो, आयोटा तो वन है छोड़ो, KF दे रखा है 1.86, मोलैलिटी लिखनी होती है, given weight upon molecular weight 62 ही होता है, 500 ग्राम मास ऑफ सॉल्वेंट किलोग्राम में होना चाहिए, तो 1000 का ऊपर मल्टीप्लाई, ये दो zero point one eight six multiply by two, zero point three seven two kelvin आएगा delta TF. Freezing point of water जो होता है वो होता है zero, uh, two seventy three kelvin minus zero point three seven two, ये आपको माइनस करना है तो ये two seventy two point six के आसपास आएगा, two seventy two point six के आसपास आएगा। इसका मतलब second is the correct answer. Okay, next बात करते हैं ट्वेल्व नंबर पे। अनादर्श विलयन के लिए निम्नलिखित में से कौन सा एक सही है? Which one of the following is correct for non ideal solution. अगर नॉन आइडियल सॉल्यूशन है तो नॉन आइडियल के लिए ना तो डेल्टा एच मिक्सचर जीरो होता है, पॉजिटिव नेगेटिव कुछ भी हो सकता है, डेल्टा वी मिक्सचर जीरो नहीं होता है, डेल्टा एस मिक्सचर ये तो किसी के लिए भी जीरो नहीं होता है, और डेल्टा जी मिक्सचर ये सबके लिए नेगेटिव होता है। तो इसका मतलब अब चेक कर लो, नॉन आइडियल के लिए अगर बात कर रहे हैं तो इनमें से कौन सा करेक्ट है, it means third is the correct answer. Okay, twelve का थर्ड हो गया। नेक्स्ट बात करते हैं थर्टीन नंबर प्रॉब्लम पे। ठीक है, थर्टीन नंबर प्रॉब्लम क्या कह रहा है, एक आदर्श द्विअंगी विलयन के शुद्ध द्रव घटकों C H C L three chloroform and C H two C L two के वाष्प दाब क्रमशः दो सौ तथा चार सौ एम एम एच जी है। यदि C H C L three का मोल प्रभास पॉइंट सेवन फाइव है तो विलयन का कुल वाष्प दाब क्या होगा? दो हज़ार इक्कीस में इसी टाइप का क्वेश्चन पूछा गया था। 200 mmHg and 400 mmHg are the vapor pressure of pure liquid components chloroform and CH2Cl2 respectively, which forms ideal binary solution. If 0.75 is the mole fraction of chloroform, then the total vapor pressure of the solution will be. आपसे पूछा है टोटल वेपर प्रेशर कितना होगा सॉल्यूशन का। आपको मालूम है PS बराबर P naught A X A plus P naught B X B होता है, ये लीजिएगा। P not a chloroform को माना है मैंने, तो इसका दे रखा है कितना 200 इंटू पॉइंट सेवन फाइव प्लस उसका है 400 इंटू पॉइंट टू फाइव, ये आएगा, ये 150 हो गया प्लस 100 हो गया, it is the 250 mm of H G. First is the correct answer. 13 का आंसर हो गया फर्स्ट। ओके, नेक्स्ट बात करें, नेक्स्ट दे रखा है 14 नंबर, फिनोल तथा एनिलीन का मिश्रण कैसा है? ये बोला पॉजिटिव डेविएशन, नेगेटिव, आइडियल या delta S mixture less than zero, a mixture of phenol and aniline. ठीक है, फिनोल ये रहा, एनिलीन ये रहा, पहले फिनॉल में हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही थी, एनिलीन में भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही थी, अब मिक्स किया तो अभी भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही है, बट अब हाइड्रोजन बॉन्डिंग स्ट्रांग होगी क्योंकि पहले O और O और O के बीच में हो रही थी, इधर N और N के बीच में हो रही है, और इस बार हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी O, H और N के बीच में। ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग जो होती है ये स्ट्रॉन्ग होती है किसके कंपैरेटिव में, O, H, O और N, H, N, इन दोनों से स्ट्रॉन्ग होती है। तो नेट फोर्स इंक्रीज हो गया है, नया बल इंक्रीज हो गया है, इसका मतलब वेपर प्रेशर कम हो जाएगा, तो नेगेटिव डेविएशन होना चाहिए। Second is the correct answer, ठीक है, second is the correct answer. बात करें प्रॉब्लम नंबर 15 के ऊपर, निम्न में से सही कथन का चयन कीजिएगा, करेक्ट स्टेटमेंट आपको बताना है। सीजियम क्लोराइड संरचना की प्रति इकाई कोशिका में सीजियम क्लोराइड के सूत्र इकाई की संख्या 4 है। Number of formula units of caesium chloride per unit cell in caesium chloride structure is 4। गलत है, 1 आएगा। सुनिएगा, सीजियम कहां पे होता है? बॉडी सेंटर पे। Cl minus कहां होते हैं? कॉर्नर पे। तो इसका नंबर कितना हुआ? 1। इसका नंबर कितना हुआ? 1। तो फॉर्मूला क्या बना? सीजियम क्लोराइड। तो इसका जेड कितना हुआ? 1। इसका मतलब इसके यूनिट सेल में एक ही फॉर्मूला यूनिट है, तो पहला तो हो गया गलत। अगले पे बात करते हैं, फ्लोराइड की प्रकार की संरचना में फ्लोराइड आयन की समन्वय संख्या 4 है। Coordination number of fluoride ion in fluoride type of structure, fluoride type of structure बोले तो CaF2, ठीक है। इसमें कैल्शियम 2 प्लस जो होता है वो तो बनाता है सीसीपी, और F minus जो होता है वो होता है टेट्राहेड्रल वॉइड में। अगर F minus tetrahedral void में है तो फिर तो इसका कोऑर्डिनेशन नंबर कितना होना चाहिए? 4 होना चाहिए। Second is the correct statement, ठीक है। अगले भी देख लेते हैं। रॉक सॉल्ट संरचना की प्रति इकाई कोशिका में NaCl के सूत्र इकाई संख्या 1 है। Number of formula unit of NaCl per unit cell in rock salt structure is 1। गलत है, 4 आता है। Na plus rock salt type structure में बात करें तो Na plus जो होता है वो होता है ऑक्टाहेड्रल वॉइड में। ऑक्टाहेड्रल वॉइड होती है body centre plus edge centre पे, और ये बनाता है सीसीपी। सीसीपी बोले तो कॉर्नर प्लस फेस सेंटर, ये लो। ऑक्टाहेड्रल वॉइड भी 4, सीसीपी भी 4, तो Na4Cl4। Empirical फॉर्मूले की बात करोगे तो NaCl4 और Z आ गया 4। It is the number of formula unit, तो 4 आएगी। रॉक सॉल्ट संरचना में क्लोराइड आयन, क्लोराइड आयन ये रहा सीसीपी बनाएगा। अब ये सीसीपी जो है वो ऑक्टाहेड्रल वॉइड को टच करेगा, तो ये देखो ये कॉर्नर है और ये एज सेंटर है, अगर इसको टच करता है तो ए बाई टू डिस्टेंस आती है, और ए बाई टू पर कोऑर्डिनेशन नंबर कितना होता है? 6। सीजीएम, NaCl का कोऑर्डिनेशन नंबर होता है सिक्स रेस टू सिक्स, तो इसका आंसर हो गया कितना? सेकंड। नेक्स्ट बात करते हैं 16 नंबर प्रॉब्लम में।
ये लीजिए, अब हिंदी वर्ड यहाँ पे याद नहीं रखना, द्विसमलंबाक्ष दे रखा है और इधर दे रखा है टेट्रागोनल। ये टेट्रागोनल यही है, क्यूबिक के बाद में टेट्रागोनल आता है। टेट्रागोनल में जो है A equal to B is not equal to C होता है, अल्फा बीटा और गामा बराबर होता है और किसके इक्वल होता है 90 के। तो A equal to B is not equal to C and alpha beta gamma equal to 90, it means first is the correct answer, first is equal to correct answer. और इसी यूनिट सेल के बेसिस पे अगर मैं बात करूं तो सात क्रिस्टल लैटिस होते हैं, cubic, tetragonal, orthorhombic, rhombohedral, hexagonal, monoclinic and triclinic. ये हुए। इनके लिए क्या क्या रिलेशन हो सकता है? A equal to B equal to C, फिर दूसरी बार नॉट इक्वल टू लगाना, तीसरी बार दोनों नॉट इक्वल टू हो गए। याद रखने का तरीका बता रहा हूं, ठीक है। फिर वापस at it is copy paste लगा दो, कॉपी पेस्ट लगा दिया ये लो, कॉपी पेस्ट लगा दिया ये लो। ये ट्राइक्लिनिक ऐसा है जिसमें न तो एबीसी बराबर है और न ही अल्फा बीटा गामा बराबर है, ठीक है। आपने बोला तीन बार लिखा, कॉपी पेस्ट किया, यही काम किया। इधर देखिएगा क्यूबिक में अल्फा बीटा गामा बराबर होगा और 90 के बराबर होगा, तीन बार लिखना है ये लो, क्योंकि वर्ड मैंने पकड़ा है तीन बार। चौथी बार में अल्फा बीटा गामा बराबर तो है बट नॉट इक्वल टू 90 के। हेक्सागोनल में अपन को मालूम है एक एंगल 120 का होगा, तो अल्फा और beta 90, gamma is equal to 120। इसमें अल्फा और gamma 90, beta is not equal to 90। बस एक ही तो याद रखना ही है। NEET 2021 में क्वेश्चन पूछा था कि बीसीसी यूनिट सेल कौन कौन से स्ट्रक्चर में होती है, कितने स्ट्रक्चर में होती है। तो अगर बात करें नंबर ऑफ यूनिट सेल की, तो एक नंबर याद रखना है, थ्री टू का four double one two one, three two का four double one two one. देखिएगा चार टाइप की यूनिट सेल होती है, primitive, body centre, face centre और लास्ट एंड सेंटर, ठीक है। अब जहां पे वन वन है तो प्रिमिटिव से तो बना हुआ ही होता है, तो वन है तो प्रिमिटिव ही है फिर उसके अंदर, ठीक है। ये तो अपन पढ़ते हैं primitive, body centre and face centre, important है। प्रिमिटिव जब चार है तो चारों होंगी एंड सेंटर। अब यहाँ पे प्रिमिटिव एक वर्ड लिखना है, यहाँ पे तो होता है बॉडी सेंटर और यहाँ पे होता है एंड सेंटर। तो क्वेश्चन ये पूछा गया था कि कितने क्रिस्टल लैटिस में बीसीसी यूनिट सेल होती है। तो देखो एक तो इसमें हो गई, एक इसमें हो गई, एक इसमें हो गई। नंबर पूछे तो भी मालूम है, नाम पूछे तो भी मालूम है, थ्री टू का four double one two one. Okay, चलिएगा नेक्स्ट बात करते हैं प्रॉब्लम नंबर सेवनटीन।
क्या कह रहा है सेवेंटी नंबर प्रॉब्लम, काय केंद्रित घनीय इकाई कोष्ठिका के काय विकर्ण की लंबाई 728 पिकोमीटर है, यदि धनायन की त्रिज्या 231 पिकोमीटर है तो ऋणायन की त्रिज्या बताओ। The length of the body diagonal of body centred cubic unit cell, ये हो गया। इसकी लेंथ होती है रूट ऑफ दी थ्री ए। यहाँ पे एक अगर आपने कैटाइन रख रखा है ये लो, तो इस कैटाइन को टच करने वाले जो है वो ये एनाइन है। अगर इसकी आर मानी जाए माइनस, तो ये हो गया देखो टू आर प्लस और ये हो जाएगा आर माइनस, यही बात हुई। तो इसका मतलब ऐसा बोल दूं two R plus plus two times R minus it is equal to root three A, और इसकी वैल्यू दे रखी है 728 पिकोमीटर। कैटाइन की कितनी दे दी 231, टू टाइम्स आर माइनस, चार सौ बासठ माइनस कर दो four sixty two, six one thirty three picometre. छोटा हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। जनरली बोलते हैं कि कैटाइन छोटा होता है, लेकिन कोई जरूरी नहीं है, ठीक है। जैसे कैल्शियम प्लस टू और एफ माइनस में भी तो कैटाइन बड़ा ही है। ओके, नेक्स्ट बात करें तो 17 का आंसर हो गया सेकंड, 17 का आंसर हो गया सेकंड। 18 नंबर पे एक घनीय ठोस दो तत्व P तथा Q से बना हुआ है, Q के परमाणु घन के कोने पर है और फलक केंद्र पे है ये लो, तथा P जो है वो सभी अष्टफलकीय रिक्तियों पर है। तो P एवं Q की समन्वय संख्या बताओ। A cubic solid is made of two element P and Q. Atoms of Q are at the corner and face center of the cube and P at all of the octahedral voids, then coordination number of P and Q respectively are. ये पूछा गया है। एक सिंपल सी बात है, ये ऐसा नहीं लग रहा है क्या ये Cl minus है, ये ऐसा नहीं लग रहा है क्या Na plus है, अभी मैंने बताया था। तो इसका मतलब Na plus का कोऑर्डिनेशन नंबर भी 6 है, Cl minus का भी कोऑर्डिनेशन नंबर 6 है, सिक्स रेस टू सिक्स, इसका मतलब 4 is the correct answer. Okay, next 19 number problem देखिएगा। 19 नंबर प्रॉब्लम में क्या कह रहा है, बीसीसी एकक कोष्ठिका में प्रति इकाई प्रति इकाई कोष्ठिका आधे परमाणु को हटा दिया जाए तो संकुलन दक्षता होगी। In BCC unit cell if half of the atoms per unit cell are removed then packing efficiency will be. आपको मालूम है packing efficiency directly proportional to होती है Z के। पहले Z BCC में 2 होता था, अब अगर 1 हो गया तो पहले पैकिंग एफिशिएंसी 68% होती थी, अब 34% हो जाएगी। तो पैकिंग एफिशिएंसी कितनी हो जाएगी, 34%। कितनी हो जाएगी, 34%। ओके, बात मैं ये एज्यूम करूंगा ए और आर में रिलेशन अभी भी चेंज नहीं हुआ है। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं।
ट्वेंटी नंबर आपसे पूछा गया है धातु ऑक्साइड जो प्रकृति में लो चुंबकत्व है, metal oxide that is ferromagnetic in nature, ferromagnetic nature का पूछा है तो फेरोमैग्नेटिक नेचर का होता है CrO2। ये दोनों जो है वो फेरीमैग्नेटिक के है और ये शायद तक एंटी फेरोमैग्नेटिक, बिल्कुल MnO anti ferromagnetic है, ठीक है। तो CrO2 जो है वो फेरीमैग्नेटिक नेचर का है, तो इसका आंसर हो गया थर्ड। ओके, ये एंटी फेरोमैग्नेटिक है, ये दोनों फेरीमैग्नेटिक है। चलिए 21 नंबर क्वेश्चन, ये लो वापस आया क्वेश्चन। षटकोणीय निबिड़ संकुलन की इकाई कोष्टिका में अष्टफलकीय रिक्तियां है, number of octahedral voids present in hexagonal closed packed unit cell. सीधी सी बात है, एचसीपी में मेन एटम 6 तो ऑक्टाहेड्रल वॉइड भी 6 और टेट्राहेड्रल वॉइड 12 ये आ जाएगा, तो अपना आंसर हो गया 6, तो 21 का हो गया थर्ड। ओके, 22 नंबर, प्रबल विद्युत अपघट्य potassium sulphate, potassium sulphate K2SO4, अगर ये टूटता है तो 2 पोटेशियम बनाएगा प्लस सल्फेट बनाएगा, इसका मतलब टोटल आयन कितने दे दिए 3, इसका मतलब इसका आयोटा जो होना चाहिए want of factor strong electrolyte का वो कितना होगा 3 हो जाएगा। ये इसका आंसर आ गया फोर्थ। क्वेश्चन नंबर 23, 23 में कह रहा है मिश्रण जो न्यूनतम क्वथनांक स्थिर क्वांटिटी बनाता है, मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रोप। अगर बॉइलिंग देखो वेपर प्रेशर जो होता है और बॉइलिंग पॉइंट में दोनों में रिवर्ट होता है। अगर बॉइलिंग पॉइंट कम है तो इसका मतलब वेपर प्रेशर ज्यादा हो जाए, वेपर प्रेशर ज्यादा है इसका मतलब पॉजिटिव डेविएशन वाला ढूंढना है। कौन सा ढूंढना है? पॉजिटिव डेविएशन वाला ढूंढना है। और पॉजिटिव डेविएशन का एग्जांपल वाटर प्लस इथेनॉल, ये मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रोप होता है। तो इसका आंसर हो गया 23 का सेकंड। 24 नंबर देखते हैं। हाँ जी, नेक्स्ट 24 नंबर प्रॉब्लम क्या कह रहा है, जलीय विलयन में विलय की मोल बिन 0.3 है तो विलयन की मोललता, if the mole fraction of the solute is 0.3 in aqueous solution then molality of the solution. ये NEET का काफी फेमस क्वेश्चन रहा है, ठीक है, तीन या चार बार क्वेश्चन आया हुआ है, कभी मोलैलिटी देता है तो कभी मोल फ्रैक्शन देता है और पूछता दोनों में रिलेशन का है। एक रिलेशन है मोलैलिटी और मोल फ्रैक्शन में, m बराबर thousand of the x upon one minus x into molecular weight of solvent. ये लो, ये फॉर्मूला हो गया, m बराबर thousand of the x, x कितना है भैया 0.3, One minus point three. Molecular weight of solvent aqueous solution है तो 18 हो गया, ठीक है। ये पॉइंट से पॉइंट कैंसिल आउट हो जाएगा, ये हो गया 3 से हो गया 6, तो 1000 डिवाइड बाई 42। अब एक बात बताओ, अगर ये 40 होता तो 25 होता, 25 से थोड़ा कम आएगा। अब एग्जैक्ट सॉल्व करके देखना पड़ेगा। ये आ गया 42 का 84, 84 पीछे बच गया 16 हो गया 160, तो चार बार जाएगा नहीं, है ना, तो 23 आ गया, तो 23.8, तो 24 का आंसर हो गया सेकंड। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं 25 नंबर प्रॉब्लम पे। 25 नंबर पे क्या कह रहा है, 200 ग्राम जल में 31 ग्राम इथाइलिन ग्लाइकोल के विलयन को माइनस नाइन पॉइंट थ्री डिग्री सेल्सियस तक ठंडा करने पर पृथक बर्फ की मात्रा होगी। Amount of ice that will separate out on cooling a solution containing 31 gram of ethylene glycol in 200 gram of water to minus three point three degree Celsius, nine point three degree Celsius will be. Delta TB दे रखा है, डेल्टा टीएफ 9.3 रखना है, डेल्टा टीएफ कितना दे रखा है, 9.3 रखना है, ठीक है। अब आगे सुनो, डेल्टा टीएफ जो होता है वो होता है iota into K F into M. Ethylene glycol का आयोटा 1 है, delta TF 9.3, K F 1.86, molality 31 divide by 62 and W of the solvent जो लिक्विड फेज में होता है वो लिखा जाता है, मल्टीप्लाई बाई 1000, ये लो मल्टीप्लाई बाई 1000, ठीक है। यहां से आप सोल्व कर लीजिएगा, ये हो जाएगा 2 टाइम्स, तो W of the solvent जो आएगा 100 ग्राम आएगा। इसका मतलब 100 ग्राम अगर वो लिक्विड फेज में है और आपको दे रखा था 200 ग्राम, इसका मतलब 100 ग्राम फिर आइस सेपरेट हुआ, 100 ग्राम क्या हुआ, आइस सेपरेट हुआ। ओके, तो 25 का आंसर आ गया सेकंड। अब बात करें अगर अपन 26 पे, क्या कह रहा है 26, 0.25 एम जलीय विलयन के 400 एमएल को बनाने के लिए NaOH की आवश्यक मात्रा, amount of NaOH required to prepare 400 ml of 0.25 M aqueous solution. ये लो अमाउंट बोले तो W upon molar mass 40, volume होना चाहिए था लीटर में, एमएल में है तो ऊपर 1000 का मल्टीप्लाई, तीन जीरो से तीन जीरो गए, ये लो W equal to 0.25 into sixteen, it is the 4 gram. Third is the correct answer. Okay, next बात करें 27 नंबर। 27 नंबर क्या कह रहा है, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? Select incorrect statement among the following. Solubility depends on nature of solute and solvent. विलेयता विलेय एवं विलायक की प्रकृति पर निर्भर करती है, चाहे सॉलिड के लिए बात हो चाहे गैस के लिए बात हो, सॉल्युबिलिटी ऑफ सॉलिड हो या फिर गैस हो, ठीक है ना, इन दोनों की सॉल्युबिलिटी जो होती है वो nature of solute and solvent पे डिपेंड करती है। तो first factor is the correct, ये तो सही है, ट्रू है।
गैस की द्रव में विलेयता तापमान घटने के साथ बढ़ती है। Solubility of gas in liquid increases with decrease of temperature. आपको मालूम है एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती है, मींस सॉल्युबिलिटी जो होती है गैस की लिक्विड में एक्सोथर्मिक है, तो टेम्परेचर बढ़ाओगे तो सॉल्युबिलिटी कम, टेम्परेचर कम करोगे तो सॉल्युबिलिटी बढ़ेगी। ट्रू है। जलीय स्पीसीज ठंडे पानी की तुलना में गर्म पानी में अधिक सहज महसूस करती है। Aquatic species are more comfortable in warm water than in cold water. गलत। अगर एक बात बताओ, वार्म वाटर हो गया, गर्म पानी हो गया, तो उसमें तो डिसॉल्व ऑक्सीजन कम हो जाएगी, और जब ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं मिलेगी तो बताओ वो कैसे कंफर्ट फील करेगा। तो इसका मतलब थर्ड इनकरेक्ट है और इनकरेक्ट ही पूछ रहा है। केएच का अधिक मान गैस की द्रव में निम्न विलेयता को प्रदर्शित करता है। आपको मालूम है P equal to K H into X होता है। अगर सेम प्रेशर के लिए बात करें तो KH की वैल्यू अगर इंक्रीज होती है तो X decrease होता है, it mean solubility क्या होती है, डिक्रीज। तो फोर्थ स्टेटमेंट भी सही है। ओके, नेक्स्ट 27 का हो गया 3, 28, 28, 28 क्या कह रहा है, physical state of disperse phase and dispersion medium in foam. Foam में परिक्षिप्त प्रावस्था तथा परिक्षेपण माध्यम, माध्यम बोले तो एज ए सॉल्वेंट है, मींस मीडियम बोले तो एज ए सॉल्वेंट, एंड आपको बोला है प्रावस्था, it means solute. तो देखिएगा फॉर्म जब भी बनता है तो उसमें डिस्पर्स फेज जो होता है वो गैस होता है और डिस्पर्जन मीडियम जो होता है वो लिक्विड होता है। एक तरीके से जो है वो फॉर्म, आप ऐसे बोलो ना अगर कि झाग जो होते हैं, जब आप सर्फ लेते हो, पानी में भिगोते हो और ऐसे हिलाते हो उसको, तो उस कंडीशन में फॉर्म का फॉर्मेशन होता है। तो अल्टीमेटली सॉल्वेंट कौन था, लिक्विड, और उसके अंदर गैस ट्रैप हुई है तो गैस इन लिक्विड हो गया foam. Okay, fourth is the correct answer. 29 अच्छा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस विकल्प में प्राप्त एजीआई सोल धनावेशित होता है? In which of the following option form AgI sol is positive. एक सिंपल सा बात है, एजीआई का प्रेसिपिटेट है, ये प्रेसिपिटेट क्या करता है, अपनी सरफेस के ऊपर एड्जॉर्प्शन करता है चार्ज का, और प्रीफरेंशियल चार्ज का एड्जॉर्प्शन करता है। It means ये या तो Ag plus को एड्जॉर्ब करेगा या आई माइनस को। अगर ये Ag plus को एड्जॉर्ब करेगा तभी किसका फॉर्मेशन होगा, पॉजिटिव सॉल का फॉर्मेशन होगा। इसका मतलब Ag plus एक्सेस में बचना भी चाहिए। यहां पे देखिएगा 10 मिलीमोल, ये भी 10, तो ये तो दोनों खत्म हो गए, 5 और ये 20, तो ये तो उल्टा कम हो गया।
यहाँ पे 15, यहाँ पे 30, यहाँ पे भी के आई ज्यादा है, तो इसका मतलब के आई ज्यादा हुआ तो फिर तो आयोडाइड आयन को क्या करेगा, अपनी सरफेस पे एड्सॉर्ब और नेगेटिवली चार्ज सोल बनाएगा। यहाँ पे देखिएगा ये 15 है, ये 10 है, इसका मतलब ये 5 बचेगा, ये 0 बचेगा, तो इसका मतलब Ag plus को अपनी सरफेस पे एड्सॉर्ब करेगा, और अगर Ag plus को अपनी सरफेस पे एड्सॉर्ब करेगा तो इसका मतलब पॉजिटिव सोल बनाएगा। ओके, बात आगे बात करें, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा 30 नंबर, एल्यूमिनियम के जलयोजित धात्विक ऑक्साइड सोल के स्कंदन के लिए उच्चतम स्कंदन मान वाले आयन का चयन कीजिए। Select the ion of highest coagulating value, of highest coagulating value, select the ion of highest coagulating value for the coagulation of hydrated metallic oxide sol of aluminium. ये कह रहा है कि मेटलिक हाइड्रेटेड ऑक्साइड है तो हाइड्रे ऑक्साइड जो होते हैं वो पॉजिटिवली चार्ज सोल होते हैं, पॉजिटिव सोल होते हैं। पॉजिटिव सोल के कोगुलेशन के लिए आपको नेगेटिव आयन ऐड करना पड़ेगा। कौन सा आयन करना पड़ेगा? Negative ion. Negative ion क्या करना पड़ेगा? ऐड करना पड़ेगा। अगर नेगेटिव आयन अगर आपको ऐड करना पड़ेगा तो सुन लीजिएगा बात को, नेगेटिव आयन अगर आपको ऐड करना पड़ेगा तो इसने बोला है कि कोगुलेटिंग वैल्यू हाईएस्ट चाहिए, तो अपन को मालूम है कोगुलेटिंग पावर जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होता है चार्ज के, और कोगुलेटिंग पावर जो होता है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू होगा तो कोगुलेटिंग वैल्यू के, तो इसका मतलब आंसर थर्ड जाएगा। आंसर क्या जाएगा? थर्ड जाएगा, सल्फाइड आयन हो जाना चाहिए। ओके ओके, आगे बात करें तो थर्टी का हो गया थर्ड। थर्टी वन, थर्टी वन ये निम्नलिखित में से सही कथन का चयन कीजिएगा। Select the correct statement among the following. द्रव स्नेही सोल द्रव विरोधी सोल से अधिक स्थायी होते हैं, बिल्कुल सही है। Lyophilic sols are more stable than lyophobic sol. उसका रीजन है लियोफिलिक सोल का जो होता है वो हाइड्रेशन या सोल्वेशन ज्यादा होता है, और यही रीजन होता है इनको प्रोटेक्टिव कोलाइड की तरह भी अपन यूज करते हैं। ये बोला lyophilic sol are weakly solvated, गलत है। Lyophobic sols are called protective, नहीं लियोफिलिक है। Gold sol is lyophilic, lyophilic नहीं है लियोफोबिक है गोल्ड सोल तो, ठीक है। तो 31 का आंसर हो गया फर्स्ट। ओके, 32, 32 पे बात करते हैं। क्या बोला है? रासायनिक अधिशोषण का गलत अभिलक्षण है, इनकरेक्ट कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ केमिसॉर्प्शन।
केमिसॉर्प्शन का मतलब केमिकल एड्जॉर्प्शन करवाना है। It caused by chemical bond formation, बिल्कुल सही है, केमिकल बॉन्ड के फॉर्मेशन की वजह से होता है, ठीक है। इट इज हाईली स्पेसिफिक, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि बॉन्ड का फॉर्मेशन दो स्पेसिफिक मेटल के बीच में या फिर एक मेटल नॉन मेटल के बीच में होगा, एक इलेक्ट्रॉन लूज करे एक इलेक्ट्रॉन गेन करे, हर किसी के बीच में नहीं होगा। Enthalpy of adsorption is low, गलत है, यहाँ पे हाई होती है 80 से लेके 240 किलो जूल के आसपास होती है। इट इज इरिवर्सिबल नेचर, ये भी सही है, इरिवर्सिबल नेचर का होता है क्योंकि केमिकल रिएक्शन है। तो इसका आंसर हो गया थर्ड, 32 का थर्ड हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट बात करें 33, प्लेटिनम का कोलाइडल सोल सामान्यतः किसके द्वारा बनाया जाता है? Colloidal sol of platinum is generally formed by, ये ब्रेडिक आर्क मेथड है, ठीक है। ब्रेडिक आर्क मेथड के थ्रू गोल्ड हो गया, सिल्वर हो गया, प्लेटिनम हो गया, इनके सोल का फॉर्मेशन किया जाता है, ठीक है। तो आंसर हो गया ब्रेडिक आर्क मेथड 33 का फर्स्ट। ओके, 34, कौन सी अभिक्रिया विषमांगी उत्प्रेरण को प्रदर्शित करती है? Which reaction indicates heterogeneous catalysis. इसका मतलब ये होता है रिएक्टेंट प्रोडक्ट और रिएक्टेंट प्रोडक्ट और कैटलिस्ट जो होते हैं वो सेम फेज में नहीं होने चाहिए, कोई भी एक डिफरेंट फेज में हो जाए। Gas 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 homogeneous है, liquid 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 aqueous aqueous homogeneous है, aqueous liquid liquid aqueous aqueous homogeneous है, हेट्रोजीनियस है। Fourth is the correct answer. Okay, next 35, 35 क्या कह रहा है? 35 आपसे ये पूछा गया है कि इसमें से पॉजिटिव सोल का एग्जाम्पल कौन सा है, धनावेशित सोल का उदाहरण कौन सा है? मेथिलीन ब्लू जो होती है वो पॉजिटिव सोल का एग्जाम्पल है। सल्फाइड और मेटल के सोल जो होते हैं वो नेगेटिवली चार्ज होते हैं, मेटल ये आ गया देख लो, और जिलेटिन हो गया या जितने भी नेचुरल सब्सटेंस होते हैं वो भी नेगेटिवली सॉल्व होते हैं। तो आंसर हो गया मेथिलीन ब्लू या methylene blue, first is the correct answer. Okay, next 36, 36 number problem क्या कह रहा है आपको? 200 ml 0.1 molar H2SO4 and 300 ml 0.2 molar HCl को आपस में मिलाया जाता है तो परिणामी मिश्रण में H plus की मोलरता है। 200 ml 0.1 molar H2SO4 and 300 ml 0.2 molar HCl are mixed together, the molarity of H plus ion in the resulted mixture is, resulted mixture में क्या होगी H plus ion की मोलारिटी? तो H plus ion की मोलारिटी चाहिए, H plus ion की मोलारिटी चाहिए तो H2SO4 की मोलारिटी, into volume, ये H2SO4 का आ गया, मल्टीप्लाई बाई टू क्योंकि H2SO4 दो देने वाला है। Molarity of HCl into volume इसका एक ही देगा, volume of H2SO4 plus volume of HCl, ये लीजिए H2SO4 की molarity point one into volume ml में ही रख दो, multiply by two, molarity of HCl point two, volume 300 ml divide by H2SO4 का वॉल्यूम 200 प्लस 300, ये आ जाएगा। देखिएगा 40, ठीक है, ये आ जाएगा 40 H2SO4 का प्लस ये कितना हो गया 60, 100 divide by 500, it is the one by five, one by five बोले तो 0.2 M. First is the correct answer. तो 36 का आंसर हो गया फर्स्ट। 37, 44.8 आयतन H2O2 की प्रतिशत सामर्थ्य बताइएगा, ग्राम पर एमएल में बताना है, percentage strength of the 44.8 volume of H2O2। Molarity होती है वॉल्यूम स्ट्रेंथ डिवाइड बाई 11.2, तो ये हो गया 44.8 divide by 11.2, it is the 4 mole per litre. Gram per litre में चाहिए तो 34, एमएल में चाहिए तो ये लीजिएगा, परसेंटेज में चाहिए दो जीरो से दो जीरो गया, 128 divide by 10, it is the 136 divide by 10, 13.6 percentage. Second is the correct answer. 37 का सेकंड। 38, एक धातु बीसीसी जालक में क्रिस्टलीकृत होती है, यदि एकक कोष्ठिका की कोर लंबाई 400 पिकोमीटर है तो धातु परमाणु की त्रिज्या बताओ। A metal crystallizes with a BCC lattice if the edge length of the unit cell is 440 picometer, then the radius of the metal. आपको मालूम है बीसीसी में ये डायगोनल लेंथ होती है बॉडी डायगोनल की रूट थ्री ए और वो होती है फोर आर के बराबर, तो आर बराबर root three A by four, तो root three into four forty picometre divide by four, one hundred ten, one hundred ten को वन पॉइंट सेवन थ्री से मल्टीप्लाई करना है, तो इसका मतलब ये पॉइंट यहां शिफ्ट हो जाएगा 193.5 पिकोमीटर। इसका मतलब 38 का आंसर हो जाएगा 4। ओके, 39, ये कह रहा है वन ग्राम विद्युत अनअपघट्य विलेय को 200 ग्राम बेंजीन में घोला जाता है, यदि क्वथनांक में उन्नयन इतना है तो विलेय का मोलर द्रव्यमान ज्ञात करो। One gram of non electrolyte solute is dissolve in 200 gram of the benzene. If the elevation in boiling is 0.253 kelvin then the molar mass of the solute is Kb दे रखा है। तो एक सिंपल सी बात है, delta TB is equal to non electrolyte है तो केबी इंटू एम लगेगा। 0.253, केबी की वैल्यू कितनी दे रखी है 2.53, मोलैलिटी की value 1 upon molar mass 200 multiply by ऊपर 1000, ये लो 5, molecular weight it is equal to 50 gram. First is the correct answer. Okay, next 40 number, कौन सा यौगिक फ्रेंकल तथा शॉर्ट की दोनों डिफेक्ट शो करता है? Which of the following compound show both Frenkel as well as Schottky defect? AgBr most important, NEET 2020 में भी इसके ऊपर क्वेश्चन आया था। ओके, नेक्स्ट 41 पे आते हैं। निम्नलिखित में से किस, निम्नलिखित में से प्रोटीन के मोलर द्रव्यमान का निर्धारण करने के लिए किस गुण का उपयोग व्यापक रूप से किया जाता है? Which of the following compounds property is widely used to determine the molar mass of the protein? Protein के मोलर मास के लिए जो होता है वो अपन ऑस्मोटिक प्रेशर प्रॉपर्टी यूज करते हैं, एनसीईआरटी में लिखा हुआ भी है, तो इसका आंसर हो गया 41 का 4। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं 42। 27 डिग्री सेल्सियस पर 0.2 मोलर दुर्बल द्विप्रोटिक अम्ल 25% आयनित होता है कि जलीय विलयन का परासरण दाब बताओ। Osmotic pressure of aqueous solution of 0.2 molar of weak diprotic acid, ये लो वीक डाइप्रोटिक एसिड है, टू एच प्लस आयन देगा प्लस ए टू माइनस देगा। आयोटा की बात करें तो वन प्लस अल्फा, एक्स की वैल्यू 2 है, वाई की वैल्यू 1 है, माइनस वन है, ये 2 और ये 1 है ना, तो आयोटा इक्वल टू 1.5। अब अपन को pi is equal to calculate करना है, iota C point two M R one by twelve, temperature three hundred, ठीक है, ये हो गया पॉइंट थ्री, यही हुआ पॉइंट थ्री, ये हो गया twenty five, seven point five. Second is the correct answer. 43, एक एंजाइमिक अभिक्रिया में किसकी उपस्थिति में स्टार्च का माल्टोज में रूपांतरण होता है? आपसे ये बोला जा रहा है स्टार्च का माल्टोज में रूपांतरण करना है, ठीक है। Starch converts into maltose is carried out in the presence of diastase. एक ऐसा है जिसकी प्रेजेंस में स्टार्च जो होता है वो किसमें कन्वर्ट होता है, माल्टोज में कन्वर्ट होता है। ये एंजाइम कैटलिस्ट रिएक्शन है। ओके, तो इसका आंसर हो जाएगा सेकंड, तो 43 का आंसर हो गया सेकंड। नेक्स्ट बात करते हैं 44 निम्नलिखित में से कौन सा एक उत्प्रेरक द्वारा प्रभावित नहीं होता है? Which among the following is not affected by catalyst. Catalyst कोई भी थर्मोडायनेमिक पैरामीटर चेंज नहीं करेगा, इसका मतलब अभिक्रिया का डेल्टा एच चेंज नहीं कर सकता है। तो 44 का आंसर हो गया फोर्थ। ओके, नेक्स्ट 45 पे बात करते हैं। सीजियम क्लोराइड में सीजियम प्लस आयन तथा Cl माइनस आयन की कोऑर्डिनेशन नंबर बताओ। In caesium chloride the coordination number of caesium plus ion and Cl minus ion respectively. Simple सी बात है, सीजियम क्लोराइड में सीजियम जो होता है वो बॉडी सेंटर पे होता है, ठीक है, और Cl माइनस सारे कॉर्नर पे होते हैं। तो एक सीजियम जो होता है वो आठ Cl आठ कॉर्नर से सराउंडेड होता है, तो इसका 8। सिमिलर वे में एक Cl आठ सीजियम से सराउंडेड होगा आठ रूम के अंदर, तो इसका कोऑर्डिनेशन नंबर हो गया eight raise to eight. It mean second is the correct answer. 46 निम्नलिखित में से कौन से जलीय विलयन का हिमांक न्यूनतम है? Which of the following aqueous solution has the least freezing point. Least freezing point होना चाहिए। वही तरीका अभी बताया था, जिसके लिए आयोटा इंटू एम ज्यादा होगा उसका डेल्टा टी एफ ज्यादा होगा, और डेल्टा टी एफ ज्यादा होगा तो फ्रीजिंग पॉइंट फिर मिनिमम हो जाएगा। ठीक है, चेक कर लो, इसका आयोटा 3 है तो point two into three point six हो जाएगा, पॉइंट वन इंटू इसका आयोटा 4 है पॉइंट फोर हो जाएगा, ये 1 ही चल रहा है, it is the point six, it is the point four, और ये पॉइंट थ्री इंटू इसका आयोटा 5 है वन पॉइंट फाइव। तो सबसे ज्यादा इसके लिए आया है, आया आयोटा इंटू एम, तो फ्रीजिंग पॉइंट इसका मिनिमम होगा। 46 का आंसर हो गया 4। 47 250 एम एल 2 मोलर जलीय HNO3 बनाने के लिए आवश्यक 70% W by W HNO3 का भार क्या है? इसका मतलब ये सॉल्यूशन का भार पूछ रहा है, न कि HNO3 का भार पूछ रहा है। तो W by W HNO3 का, इसका मतलब सॉल्यूशन का भार पूछ रहा है। ठीक है, अपन सबसे पहले HNO3 का वेट कैलकुलेट करते हैं। What weight of 70% W by W HNO3 is required to prepare 250 ml of 2 molar aqueous HNO3। तो देखिएगा 2 मोलर है, W अपॉन इसका मॉलिक्यूलर वेट 63 होता है, 250 ml है, 1000 का मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, 31.5 ग्राम, W इक्वल टू 31.5 ग्राम। अब सुनिएगा बात को, ये आ गया अपन को, ये तो HNO3 प्योर है, सॉल्यूशन का चाहिए, तो 70% है, 31.5 divide by W of the solution multiply by 100, तो आप W of the solution यहां से कैलकुलेट कीजिएगा, 31.5 डिवाइड बाई 70 इंटू 1000, एक जीरो से एक जीरो गया, ये हो गया 315 डिवाइड बाई 7, चार बार जाएगा, 45 ग्राम आ गया। ये लो, second is the correct answer. 47 का आंसर हो गया सेकंड। 48 K three F E C N whole six का परसेंटेज आयनन क्या है जिसका डेसीमोलर विलयन 300 केल्विन पर 3.94 एटीएम परासरण दाब प्रदर्शित करता है। Percentage ionization of K three F E C N whole six whose decimolar solution shows an osmotic pressure of 3.94 atm at 300 Kelvin. Pi is equal to iota CRT लिखना है। आयोटा C की वैल्यू डेसीमोलर, R की वैल्यू वैसे 0.0821 लिखना है। टेम्परेचर हो गया 300, एक जीरो से एक जीरो गया, आयोटा इक्वल टू 3.94 ये आ गया, 3624 ये आ जाएगा। ठीक है, 2.4 लगभग लगभग आयोटा 1.5 आएगा, आयोटा अप्रोक्सीमेट 1.5 के बराबर आएगा, 1.5 या हो सकता है 1.6 के बराबर भी आ जाए। अगर अपन इसको सॉल्व करते हैं 1.6 आएगा ये। अगर 1.6 आएगा तो iota 1.6 equal to 1 plus alpha, x की वैल्यू 3, y की वैल्यू 1 माइनस 1, तो अल्फा बराबर 0.6 divide by 3, it is the point two. Percentage में बात करोगे तो 20 परसेंटेज। 48 का third is the correct answer. ठीक है, 49 का निम्नलिखित में से कौन सा एक ठोस पृष्ठ पर गैस के भौतिक अधिशोषण का अभिलक्षण है? Which of the following a characteristics of physical adsorption of a gas on a solid surface? Multimolecular layer का फॉर्मेशन करेगा, बिल्कुल सही है। इरिवर्सिबल होता है, गलत बात है, रिवर्सिबल नेचर का होता है। Decrease with increase of surface area, surface area बढ़ाओगे तो इंक्रीज होगा। स्पेसिफिक नेचर का नहीं होता, स्पेसिफिक का केमिकल होता है। इसका मतलब फर्स्ट आंसर हो गया, ये लीजिए 49 का फर्स्ट। 50 देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? Which of the following statement is incorrect? पेप्टीकरण स्कंदन का विपरीत प्रक्रम है, बिल्कुल सही है। Peptization is the reverse process of coagulation. Peptization में क्या करते हैं, फ्रेशली प्रिपेयर्ड प्रेसिपिटेट से कोलाइडल सॉल बनाते हैं, तो ये तो सही है, ट्रू है। ब्रेडिक आर्क विधि गोल्ड और सिल्वर के सोल के निर्माण में प्रयुक्त होती है, बिल्कुल सही है, गोल्ड सिल्वर प्लेटिनम सबके। श्रवण संख्या द्रव स्नेही कोलाइड की रक्षण क्षमता से संबंधित है, बिल्कुल सही है, इट इज द ट्रू. ठीक है, टिंडल प्रभाव तभी प्रेक्षित होता है जब परिक्षिप्त प्रावस्था के कणों का व्यास प्रयुक्त प्रकाश की तरंग दैर्ध्य से बहुत छोटा हो। जी नहीं, लैम्डा और डी लगभग लगभग बराबर होना चाहिए, इसका मतलब इनकरेक्ट हो गया कौन सा, फोर्थ। ओके नेक्स्ट 51, असत्य कथन छाटिए, incorrect statement. Gold sol is multi molecular colloid, बिल्कुल सही बात है, गोल्ड जो है वो मल्टी मॉलिक्यूलर है। पदार्थ के कणों के गोल्ड हो गया और सल्फर सॉल्ट हो गया, ये मल्टी मॉलिक्यूलर कोलाइड है। छोटे छोटे पार्टिकल एसोसिएट होके एक लार्ज पार्टिकल का फॉर्मेशन करते हैं। पदार्थ के कणों के संगुणन से बहु अणुक कोलाइड का निर्माण होता है। लार्ज नंबर ऑफ मल्टीमोलिकुलर पूछ रहा तो बिल्कुल सही है, ये स्टेटमेंट सही है, मैंने बोला ही अभी। धातु सल्फाइड द्रव विरोधी कोलाइड है। Metal sulphide are lyophobic colloid. जितने भी इनऑर्गेनिक सब्सटेंस होते हैं वो सारे लियोफोबिक होते हैं, ये भी ट्रू है। सल्फर सोल बहु अणु तथा जल विरोधी कोलाइड है। Sulphur sol is multimolecular colloid and hydrophilic in nature. ये कह रहा है हाइड्रोफिलिक नेचर का है, तो हाइड्रोफिलिक नेचर का इसका मतलब क्या होना चाहिए, ये जल विरोधी कह रहा है, जल विरोधी नहीं होना चाहिए, हाइड्रोफिलिक नेचर का है, तो हाइड्रोफिलिक का है तो फोर्थ इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, फोर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट बात करें 52 नंबर पे, 52 नंबर पे चलिए, जब 1 ग्राम चारकोल को SO2, CO2 तथा H2 के गैस के पात्र में रखा जाता है तो गैस की अधिशोषित मात्रा का सही क्रम है। जिसका लिक्विफैक्शन टेंडेंसी ज्यादा हो या जिसका क्रिटिकल टेम्परेचर ज्यादा होता है वो गैस आसानी से एब्जॉर्ब होती है, उसका अमाउंट ज्यादा एब्जॉर्ब होता है। तो सबसे ज्यादा क्रिटिकल टेम्परेचर SO2 का है, फिर CO2 का है, फिर H2 का है, तो इसका मतलब first is the correct answer. 52 का हो जाएगा फर्स्ट। 53 आकाश के नीले रंग का कारण है, blue colour of the sky is due to scattering of the light by dust particle, धूल कणों के द्वारा प्रकाश का प्रकीर्णन, तो 53 का 3 हो जाएगा। ठीक है। 54 जब log x by m और log p के मध्य ग्राफ बनाया जाए तो एक सरल रेखा प्राप्त होती है जिसका कोण 45 डिग्री तथा y अक्ष पर अंतखंड 0.303010 है। यदि प्रारंभिक दाब 0.3 एटीएम है तो प्रति ग्राम अधिशोषक के लिए अधिशोषित गैस की मात्रा होगी। When a graph is plotted between log x by m, x by m it is equal to k p की पावर 1 by n होता है। It is straight line, ये कह रहा है log x by m में एक ग्राफ ड्रॉ कीजिएगा, वो स्ट्रेट लाइन आएगा। It is the y and it is the x, it is the m and it is the c. Okay, एंगल कह रहा है 45 का आएगा, ठीक है, इंटरसेप्ट इतने का आएगा। If initial pressure is 0.3 atm, what will be the amount of gas adsorb per gram of the adsorbent, means x by m calculate करना है। तो पहले k तो मालूम चले, log k की वैल्यू दे रखी है आपको 0.3010, इसका मतलब k बराबर होगा 2, फर्स्ट ऑफ थिंग, है ना। और थीटा दे रखा है तो 1 by ten equal to tan theta, tan forty five है तो n की वैल्यू हो गई 1, ठीक है, n की वैल्यू हो गई 1, तो x by m it is equal to k, p की पावर दे रखा है 0.3 की power 1, it means 0.6। Second is the correct answer, 54 का सेकंड। 55 द्रव विरोधी सोल का स्कंदन किसके द्वारा नहीं किया जा सकता? The coagulation of lyophobic sol can not be carried out by electrophoresis, बिल्कुल हो जाएगा, ठीक है। उसमें क्या होता है, अपोजिटली चार्ज आयन जो होता है वो अपोजिटली इलेक्ट्रोड की तरफ मूवमेंट करता है तो हो जाएगा। अल्ट्रा फिल्ट्रेशन ये तो प्योरिफिकेशन का मेथड है, इलेक्ट्रोलाइट मिला के तो करते ही कोगुलेशन, बॉइलिंग करके भी करते हैं, तो इसका मतलब आंसर हो गया सेकंड, 55 का सेकंड। हाँ देखिएगा 56 नंबर प्रॉब्लम में क्रिस्टल एबी जो रॉक सॉल्ट प्रकार की संरचना रखता है कि 5 ग्राम में इकाई कोष्टिका कितनी उपस्थित है, how many unit cells are present in 5 gram of crystal AB having rock salt type structure. एक बात क्लियर कर देता हूं, रॉक सॉल्ट स्ट्रक्चर होता है तो उसका जब 4 फॉर्मूला यूनिट होता है NaCl, तो उसके अंदर एक यूनिट सेल होती है, मींस 1 यूनिट सेल में 4 फॉर्मूला होता है NaCl का, Z4 होता है। तो इसका मतलब एक बात बताओ, अपन को कह रहा है ये 5 ग्राम है तो 5 ग्राम में कितना मोल हो गया, 5 by forty into unit cell, मतलब फॉर्मूला यूनिट कितनी हो गई इतनी। तो अगर एक फॉर्मूला यूनिट हो तो यूनिट सेल कितनी हो जाएगी 1 बाई फोर, और आपके पास कितनी है 5 by forty into N A, तो 1 by four into five by forty into N A, इतनी यूनिट सेल आ जाएगी। It means N A upon thirty two unit cell आएगी। Fourth is the correct answer. 57 विश्लेषण में पाया गया कि निकल ऑक्साइड में निकल आयन 96% ठीक है, तथा निकल आयन 96% जिनका D8 विन्यास है और 4% D7 विन्यास रखते हैं, कौन सा ऑक्साइड के सूत्र को श्रेष्ठ प्रदर्शित करता है? Analysis show that the nickel oxide consists of nickel ion with 96% ion having D8 configuration and 4% having D7 configuration. Which among us the following best represent the formula of the oxide? ये पूछा गया है। सिंपल सी बात है, D8 configuration, निकल की बात करें तो 3D8 4s2 होता है। अगर ये कह रहा है D8 है तो D8 है, इसका मतलब निकल 2 प्लस है, निकल टू प्लस है। ये कह रहा है डी सेवन है, it means nickel three plus है। ये कह रहा है नाइन्टी सिक्स एटम है, ये कह रहा है फोर एटम है। तो चार्ज कंपेयर कर ले, ninety six into two plus four into three. अब इतना का इतना नेगेटिव चार्ज होना चाहिए आपको, तो ये पॉजिटिव चार्ज कितना हुआ 192 प्लस टू जीरो, सॉरी ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व, टू जीरो फोर हो गया। कितना हो गया? टू जीरो फोर चार्ज हो गया। तो इसका मतलब पर एटम चार्ज कितना हुआ? टू पॉइंट जीरो फोर। अगर टू पॉइंट जीरो फोर अगर पर एटम चार्ज हुआ तो ये लीजिएगा निकल के ऊपर चार्ज हो गया टू पॉइंट जीरो फोर, ऑक्सीजन के ऊपर होता है माइनस का टू, तो फॉर्मूला बनेगा nickel टू ऑक्सीजन two point zero four, nickel one oxygen one point zero two. अगर इसको वन बनाओगे तो निकल बन जाएगा zero point nine eight O. Fourth is the correct answer. Okay, next fifty eight, एक धातु जो बीसीसी जालक में क्रिस्टलीकृत है जिसकी भुजा की लंबाई तीन सौ पिकोमीटर है तथा मोलर द्रव्यमान पचास ग्राम पर मोल है का घनत्व होगा। The density of a metal which crystallizes in BCC lattice with unit cell edge length तीन सौ picometre and molar mass fifty gram per mole will be. ये आपसे पूछा गया है, तो सुनिएगा। बीसीसी के लिए जेड कितना? Two, molar mass Z into M upon N A into A cube, gram per centimetre cube में चाहिए, तो ये थ्री इंटू टेन की पावर माइनस एट आ गया सेंटीमीटर में, इसका कर दिया क्यूब, ऊपर हो गया हंड्रेड डिवाइड बाई सिक्स, टेन की पावर ट्वेंटी थ्री, थ्री का क्यूब हो गया ट्वेंटी सेवन, ये हो गया ऊपर thousand one sixty two, six point something आएगा। Third is the correct answer. ठीक है, फिफ्टी नाइन, एक यौगिक दो तत्वों वाई तथा जेड से मिलकर बना है। तत्व जेड सीसीपी का निर्माण करता है एवं तत्व वाई चतुष्फलकीय रिक्तियों का वन थर्ड स्थान भरता है, तो यौगिक का सूत्र बताओ। ठीक है, दो तत्व वाई और जेड से मिलकर बना हुआ है, जेड सीसीपी, तो सीसीपी में चार होते हैं, वाई ऑक्टाहेड्रल वॉइड आठ होती है, उसका वन थर्ड ये लो एट बाई थ्री, तो वाई एट बाई थ्री और जेड फोर, तो इसका मतलब वाई टू जेड थ्री होगा। First is the correct answer fifty nine का। सिक्सटी, ये कह रहा है दिए गए क्रिस्टल संरचना में धनायन X क्या होगा जो Na प्लस को प्रतिस्थापित कर रिक्तिका का निर्माण करे। In the given crystal structure what would be the cation X which replaces Na plus to create a cationic vacancy. Cationic vacancy तभी क्रिएट होगी जब Na plus means positive plus one से ज्यादा वाला चार्ज वाला कोई हो, SR2 plus. ओके, ये पूरे पेपर का एनालिसिस था बिल्कुल एनसीईआरटी पैटर्न पर, और जो इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछने लायक थे उन सारे क्वेश्चन को अपन ने डिस्कस कर लिया। होपफुली आपका पेपर अच्छा हुआ होगा। Okay, thank you.